हेलो स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं exercise 1.3 क्वेश्चन नंबर 6। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, पढ़ते हैं। लिखा हुआ है look at several examples of rational number in the form p by q and q does not equal to 0, where p and q are integers, जहां पर p और q हमारे इंटीजर्स हैं, with no common factor other than 1, जिनका कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, and having terminating decimal representation, और जो उनका हमारा डेसिमल एक्सपेंशन है वो टर्मिनेटिंग है। टर्मिनेटिंग मतलब वो एक स्टेप पर जाकर खत्म हो जाता है, या दूसरी लैंग्वेज में बोले कि हमारा रिमाइंडर जीरो बचेगा। चलिए आगे लिखा है can you guess what property Q must satisfy. क्या आप बता सकते हो कि इसमें क्यू की कौन सी प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है? तो चलिए हमसे बोला गया है कोई हमको एक एग्जाम्पल, कोई भी एग्जाम्पल देखो जो हमारा रेशनल नंबर हो, p by q की फॉर्म में होगा रेशनल नंबर, और कंडीशन गिवन है कि q हमारा जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, ठीक है। और दूसरी बात बोली है जो हमारा डेसिमल रिप्रेजेंटेशन हो वो हमारा टर्मिनेटिंग हो इन नेचर। कैसा हो? टर्मिनेटिंग। मतलब कहने का हुआ कि वो अगर हम इस p by q जो भी हम एग्जाम्पल लेंगे उसको डिवाइड करें तो हमारा लास्ट में रिमाइंडर जीरो बच जाए, वो पूरा पूरा कंप्लीटली पॉइंट के बाद डिवाइड कर दे। हमने बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन किए भी हैं, एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन भी कुछ इसी तरीके से था और हम देखें तो हमने कुछ एग्जाम्पल भी किए हैं। तो हमको बताना है यहां पर कि क्यू की क्या प्रॉपर्टी है, हमें इस क्यू की प्रॉपर्टी बतानी है। बोला है कि कब, कि जब हमारा रिप्रेजेंटेशन हमेशा टर्मिनेटिंग हो। तो देखिए ऐसा कब पॉसिबल है, अगर हम किसी भी नंबर को, कोई भी नंबर ले लो, उसको 2 से डिवाइड करते हैं, कोई भी नंबर ले लो आप 1 से लेके इनफाइनाइट तक कोई भी नंबर, अगर आप उसको 2 से डिवाइड करोगे तो हमारा हमेशा जो आंसर होगा वो टर्मिनेटिंग होगा। फॉर एग्जाम्पल हम ले लेते हैं 35, अगर हम इसको 2 से डिवाइड करें, 35 को 2 से डिवाइड करेंगे ना, तो जो हमारा आंसर होगा वो टर्मिनेटिंग होगा। देखिए 2 से अगर उसको हम डिवाइड करेंगे आंसर आएगा 2 1 जा 2, 2 7 जा 14, 17.5। हम अगर 35 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 17.5 और ये 0.5 के बाद खत्म हो चुका है, टर्मिनेटिंग। तो कहने का मतलब हुआ अगर हमको एक रेशनल नंबर चाहिए और हमारा आंसर हमेशा टर्मिनेटिंग हो, तो क्योंकि प्रॉपर्टी क्या हुआ कि अगर हम 2 से किसी भी चीज को डिवाइड करते हैं तो आंसर टर्मिनेटिंग होगा। या फिर मैं यूं कहूं कि 2 की पावर n, कि 2 की पावर कुछ भी हो, कुछ भी, वो टर्मिनेटिंग ही आंसर आएगा। क्यों? अगर हम 35 को टू की पावर टू से डिवाइड करें तो तब भी आंसर टर्मिनेटिंग आएगा। चाहे आप करके देख लो, थर्टी फोर, थर्टी फाइव को टू की पावर टू क्या होती है, फोर। अगर आप थर्टी फाइव को फोर से डिवाइड करेंगे आंसर आपका टर्मिनेटिंग होगा, क्योंकि अगर आप थर्टी फाइव को फोर से डिवाइड करते हैं तो आपका आंसर आएगा एट पॉइंट लगाया, एट टू जा, अच्छा फोर पॉइंट सेवन फाइव। तो अगर हम थर्टी फाइव को फोर से डिवाइड करते हैं हमारा आंसर आएगा एट पॉइंट सेवन फाइव, और ये भी कैसा हुआ हमारा नेचर में टर्मिनेटिंग। तो हमने एक बात जानी, अगर टू की पावर एन है, मतलब टू की पावर कुछ भी है, तो हमारा आंसर टर्मिनेटिंग आएगा। और एक नंबर एक और ऐसा है क्या, अगर हम किसी भी नंबर को फाइव से डिवाइड करते हैं तभी भी हमारा आंसर टर्मिनेटिंग ही होगा। आप कोई भी इस वर्ल्ड में कोई भी नंबर उठा लीजिए और फाइव से डिवाइड कीजिएगा अगर आप, तो हमारा आंसर टर्मिनेटिंग होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम वन हंड्रेड वन को फाइव से डिवाइड करें, आप कुछ भी नंबर ले लो, कुछ भी जो आप जितना भी आप दिमाग हो लगा लो और कोई भी नंबर लेके आप फाइव से डिवाइड करो, जो भी आपका आंसर आएगा आंसर टर्मिनेटिंग ही होगा। वन हंड्रेड वन को अगर हम फाइव से डिवाइड करेंगे तो आंसर होगा हमारा ट्वेंटी से तो पूरा पूरा हंड्रेड कट जाएगा और ये होगा ट्वेंटी पॉइंट टू। तो देखिए ये भी क्या हुआ हमारा टर्मिनेटिंग। या फिर हम ये कहें कि अगर हम किसी भी नंबर को फाइव की पावर एम, मतलब फाइव की कुछ भी पावर हो, हमारा आंसर हमेशा टर्मिनेटिंग होगा। आप इसको चेक भी कर सकते हैं। अभी तो मैंने आपको देखिए टू की पावर एन से डिवाइड किया, अगर आप वन हंड्रेड वन को फाइव की पावर टू से भी डिवाइड करेंगे ना, वन हंड्रेड वन को ट्वेंटी फाइव से, तभी भी आपका जो आंसर होगा वो टर्मिनेटिंग ही होगा। इसका मतलब अगर हम, तो हमने क्यू की प्रॉपर्टी क्या जानी, हमने क्यू की प्रॉपर्टी जानी, अगर हम क्यू नीचे था, अगर हम किसी भी नंबर को टू की पावर एन या फिर फाइव की पावर एम से डिवाइड करते हैं, ये नीचे ये मल्टीप्लाई का साइन है, अगर हम किसी भी नंबर को टू की पावर एन या फिर फाइव की पावर एम से डिवाइड करते हैं तो हमारा आंसर हमेशा टर्मिनेटिंग इन नेचर होगा। और हमारे को यही बताना था कि क्यू किस चीज को सेटिस्फाई करेगा। तो क्यू किसको, टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम, मतलब टू की कोई भी पावर हो, फाइव की कोई भी पावर हो, वो करेगा। या तो क्यू की पावर टू की पावर कुछ भी हो, या फिर फाइव की पावर कुछ भी हो, या फिर हम कहें टू इंटू फाइव की भी पावर कुछ भी हो, वो हमेशा सेटिस्फाई करेगा ही करेगा। तो हमारा ये क्वेश्चन यहां पर कंप्लीट हो जाता है। Thank you.